हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का एक बार फिर से parcham classes में। फिर से हम Weekly Current Affairs के लिए मिल रहे हैं और इस बार हम लोग 24 मार्च से 30 मार्च के Weekly Current Affairs को डिस्कस कर रहे हैं, जिसके अंदर state news, national, international, sports की, डिफेंस की, साइंस टेक की, हर तरीके की news को हम क्विक रिवीजन के लिए, जो भी ऋचा मैम ने आपको पूरे हफ्ते में बताया है उसका एक क्विक रिवीजन समरी हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले डेज से स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट डेज कौन कौन से आए हैं? 24 मार्च ये वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे को मनाया गया, यानी इस दिन को वर्ल्ड टीबी डे के रूप में मनाया गया है। इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी yes we can end TB. ठीक है, yes we can end TB, हाँ हम टीबी को एंड कर सकते हैं। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 24 मार्च 1882 को, 24 ऑफ मार्च 1882 को डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की डिस्कवरी की थी। ठीक है, जो बैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस कॉज करता है, टीबी जिसके कारण होता है, उसकी डिस्कवरी की गई थी 24 मार्च 1882 को। इस इसलिए 24 मार्च को वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे के रूप में मनाया जाता है। 26 मार्च बांग्लादेश इंडिपेंडेंस डे। आपको पता है 26 ऑफ मार्च 1971 को बांग्लादेश लिबरेट हुआ था, आजाद हुआ था। पाकिस्तान वालों ने इसको ईस्ट पाकिस्तान कहा हुआ था, जो आज का बांग्लादेश है। भारत ने भी बड़ी मदद इसके अंदर बांग्लादेश की की थी। ठीक है, तो 26 मार्च 1971 को शेख मुजीबुर रहमान जो है, जो लीडर थे नेशन के, मतलब बांग्लादेश के, उनको इनका पद दिया जाता है और लिबरेशन ऑफ बांग्लादेश घोषित किया जाता है। पाकिस्तान से इनको लिबरेट कराया गया था। शेख मुजीबुर रहमान जो ईस्ट पाकिस्तान के एक नुमाइंदे हैं, कैंडिडेट थे, वो इलेक्शन जीत जाते हैं, लेकिन वेस्ट पाकिस्तान ने उनको उनका पद नहीं दिया था, जिसके चलते ये पूरा 9 मंथ्स का पूरा उनका स्ट्रगल रहा और लास्ट में बांग्लादेश जो है 1971 26 ऑफ मार्च को लिबरेट होता है और अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करता है। 27 of March world theatre day के रूप में मनाया जाता है। इसको याद रखोगे, थिएटिकल आर्ट्स जो हैं ऑल ओवर इंडिया के अंदर दिखाए जाते हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर याद किए जाते हैं 27 ऑफ मार्च। ठीक है, राजस्थान दिवस जो है, जो एरिया वाइज इंडिया का लार्जेस्ट स्टेट है, थर्टीएथ ऑफ मार्च को अपना डे सेलिब्रेट करता है। ठीक है, बहुत सारी, बहुत सारा कल्चर है राजस्थान का। पहले इसको स्टेट ऑफ राजपुताना के नाम से जानते थे और ये एग्जिस्टेंस में कब आया था? थर्टीएथ ऑफ मार्च 1949 को। ये लार्जेस्ट स्टेट है by area. It is home to Thar desert. Thar desert है जो इंडिया का ग्रेट डेजर्ट के रूप में जाना जाता है, ग्रेट इंडियन डेजर्ट के रूप में जाना जाता है। बहुत सारे मिनरल रिजर्व आपको राजस्थान के अंदर देखने को मिलेंगे, जैसे लेड, जिंक, ठीक है, सेलेनाइट, वोलेस्टोनाइट, ये सारे जो, आ, जो मिनरल्स हैं ये राजस्थान का, राजस्थान के अंदर इन सब मिनरल्स का घर है, ठीक है। बहुत सारा लाइमस्टोन रिजर्व आपको देखने को मिलता है, सीमेंट प्रोडक्शन की इंडस्ट्रीज का हब है राजस्थान। छह फोर्ट्स, छह फोर्ट्स कौन कौन से? Chittorgarh fort, Kumbhalgarh fort, Ranthambore fort, गारा गगराव फोर्ट, आमेर फोर्ट और जैसलमेर फोर्ट। ये छह फोर्ट्स ऐसे हैं जिनको 2013 में यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंदर इंक्लूड कर लिया था। ये राजस्थान के बारे में है। वहां के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा जी, चीफ मिनिस्टर हैं भजन लाल शर्मा जी। कैपिटल है जयपुर, स्टेट ट्री है खेजरी का, स्टेट डोमेस्टिक एनिमल है कैमल, स्टेट एनिमल है चिंकारा और स्टेट बर्ड है द ग्रेट इंडियन बस्टर या गोडावन जिसको कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट है, आगे बढ़े, मैं आपको कुछ जानकारी दे दूं। अगर कोई भी करंट अफेयर की PDF चाहता है तो parcham टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप करंट अफेयर की मैगजीन चाहते हो, वीकली या मंथली सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो parcham classes डॉट इन से आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। सवाल का सवाल क्या है, एमसीक्यू की हमारी ई बुक है, इसको आप खरीदना चाहते हो, इसका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, पूरे साल के अंदर 12 ई बुक्स आएंगी, इसका सब्सक्रिप्शन आपको मिल सकता है, जिसमें 150 एमसीक्यू जो है वो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपको मिलता है। और अगर कोई दिक्कत आपको आती है तो आप लोग हमारे parcham कोर्सेज की सब्सक्रिप्शन इंक्वायरीज के लिए या कोर्स की डिटेल के लिए आप इन गिवन नंबर्स पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो और इस गिवन मेल पे अपनी प्रॉब्लम को छोड़ सकते हो, ठीक है। बहुत सारे कोर्सेज हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं, यूट्यूब पे भी, ऐप पर भी, सारी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हो। अभी अपॉइंटमेंट्स की बातें करते हैं। अपॉइंटमेंट्स के अंदर देखिए, जो सूरत डायमंड बाउर्स है, ठीक है, सूरत डायमंड जो बाउर्स है उसके नए चेयरमैन गोविंद ढोलकिया को अपॉइंट किया गया है। ढोलकिया जी जो हैं वो रिसेंटली नॉमिनेट भी हुए हैं बीजेपी की तरफ से, राज्यसभा के एमपी बने हैं। आपको पता है 12 सदस्यों का नॉमिनेशन होता है राज्यसभा में, तो उनमें से एक ढोलकिया जी भी हैं। सूरत डायमंड बोर्स जो है वो इंडिया का सेकेंड डायमंड ट्रेडिंग हब है, ठीक है, जिसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने दिसंबर 2023 में इनॉग्रेट किया था। और ये वर्ल्ड्स लार्जेस्ट और मॉडर्न सेंटर है for international diamond and jewellery business. पहले बॉम्बे माना जाता था, ठीक है, लेकिन अब सूरत है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट और मॉडर्न सेंटर है international diamond and jewellery business का। यहाँ पे डायमंड की कटाई छटाई, उसकी डिजाइनिंग, उसको तराशा जाता है, ये सारे काम होते हैं। पहले बॉम्बे में था, अभी सूरत के अंदर 2023 में मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया है। इंडिया का पहला स्पेशल नोटिफाइड जोन जो था डायमंड ट्रेडिंग के लिए वो भारत डायमंड बोर्स था, बॉम्बे में 2015 में खुला था, लेकिन अब 2023 में बनने वाला ये उससे बड़ा है जो सूरत में है। उसके बाद इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर म्यांमार के लिए, भारत की तरफ से म्यांमार के नेक्स्ट एम्बेसडर जो है वो अभय ठाकुर जी होने वाले हैं। ये एक अपॉइंटमेंट की news है जिसको आप याद रखोगे, ठीक है। उसके बाद एवरेडी जो बैटरी सेल जो होते हैं उनके कंपनी है एवरेडी, उनके नए ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा जी को घोषित कर दिया है। फिर यूपीएससी के डायरेक्टर की तरह हंसा मिश्रा जी को अपॉइंट कर दिया है। आपको पता है यूपीएससी के चेयरमैन होते हैं, फिर डायरेक्टर्स होते हैं, तो उनके डायरेक्टर की तरह हंसा मिश्रा जी को यूपीएससी के यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के डायरेक्टर जो है वो अपॉइंट कर दिया है। आपको बताना है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है क्या एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, अगर है तो ये कौन से आर्टिकल के अंदर आती है, आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो डायरेक्टर जनरल हैं वो senior IPS officer Sadanand Vasant Date को घोषित किया गया है, ठीक है। Senior IPS officer Sadanand Vasant Date को नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के सीनियर डायरेक्टर के रूप में या डायरेक्टर जनरल के रूप में जो है वो अपॉइंट किया गया है। NIA stand for National Investigation Agency. और पीयूष आनंद जी को नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स के यानी एनडीआरएफ के नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स के डायरेक्टर जनरल की तरह अपॉइंट किया गया है पीयूष आनंद जी को। तो दोबारा बता रही हूं मैं, जो सीनियर आईपीएस ऑफिसर है सदानंद वसंत दाते जी, उनको तो director general national investigation team का, ठीक है, याद रखेंगे। और जो पीयूष आनंद हैं वो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स के डायरेक्टर जनरल की तरह अपॉइंट हुए हैं। उसके बाद जो फॉर्मर लॉ कमीशन थे, फॉर्मर लॉ कमीशन के चेयरपर्सन थे जिनका नाम है जस्टिस ऋतुराज अवस्थी, उनको न्यू जुडिशियल मेंबर बना दिया है लोकपाल में। आपको पता है चेयरमैन के साथ आठ मेंबर और होते हैं लोकपाल में, जिसमें कम से कम 50% मेंबर जुडिशियल बैकग्राउंड से होने चाहिए। तो यानी चार लोग जो हैं, आठ में से चार लोग जुडिशियल बैकग्राउंड से होने चाहिए। तो यहाँ पे एक उनमें से है जस्टिस ऋतुराज अवस्थी, जिनको अभी as a judicial member Lokpal of India में इंक्लूड किया गया है, ठीक है। ये पहले फॉर्मर लॉ कमीशन के चेयरमैन रह चुके हैं। पंकज कुमार और अजय टिर्के जी को भी मेंबर की तरह ओथ दिलवाई जा चुकी है। ये जो ओथ है ये जस्टिस अजय मानिकराव खानविलकर जो चेयरपर्सन है लोकपाल ऑफ इंडिया के, वो दिलवाते हैं। आपको पता होना चाहिए कि जो चेयरपर्सन होते हैं वो बाकी मेंबर्स को ओथ दिलवाते हैं और चेयरपर्सन को प्रेसिडेंट ओथ दिलवाते हैं, ठीक है। जस्टिस ऋतुराज अवस्थी जो है वो ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन के चेयरमैन रहे हैं, ठीक है। उससे पहले कर्नाटका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ये रह चुके हैं। और लोकपाल एक एंटी करप्शन बॉडी है जिसके एक चेयरपर्सन और आठ मेंबर्स होते हैं। एक चेयरपर्सन और आठ मेंबर्स होते हैं, जिसमें से कम से कम 50%, चाहे आठ के आठ हो पर कम से कम 50% जो है वो जुडिशियल मेंबर के होने चाहिए, ठीक है। चेयरपर्सन और मेंबर्स को अपॉइंट करते हैं president of India, appointed by president of India, लेकिन ओथ दिलवाई है चेयरमैन ने बाकी मेंबर्स को, ठीक है। उसके बाद जो आईआईटी मद्रास से ग्रेजुएट हैं जिनका नाम है पवन दावुलुरी जी, इनको न्यू माइक्रोसॉफ्ट विंडोज हेड घोषित किया गया है। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं सत्य नडेला, ठीक है। और जो और जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज हेड घोषित हुए हैं वो पवन दावलूरी आईआईटी मद्रास से ग्रेजुएट हैं। उसके बाद बैंक ऑफ महाराष्ट्र के एमडी और सीईओ निधु सक्सेना को बनाया है। ये एएस राजीव को प्रोसीड करेंगी, सक्सीड करेंगी। एएस राजीव के स्थान पर अब निधु सक्सेना जी हैं जो वो आएंगे, ठीक है। और जो निधु सक्सेना है वो एएस राजीव की जगह ले रही हैं, ले रहे हैं और एएस राजीव जी हैं जो वो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के अंदर सेलेक्ट हो चुके हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र एक इंडियन पब्लिक सेक्टर बैंक है जिनका हेडक्वार्टर जो है वो पुणे में है, इसको याद रखोगे, ठीक है। उसके बाद अभी सैड डिमाइस यानी ऑबिचुरीज की बातें करते हैं। अब Razia Baig of Kadir Ali Beg Foundation passed away at 73। देखो कादिर अली बेग फाउंडेशन ये थिएटर से जुड़ी हुई है और रजिया बेग जी का ना 73 की एज में निधन हो गया है। हैदराबाद के जो थिएटर आर्ट्स हैं उनको रिवाइव करने में इनका काफी अहम योगदान रहा है, ठीक है। उसके बाद Nobel prize winner Daniel Kahneman जो एक बिहेवियरल इकोनॉमिक्स के पायोनियर थे, उनका निधन हो गया है, ठीक है। और ये नोबेल पुरस्कार भी जीत चुके हैं। नो, नोबेल पुरस्कार भी इनको इकोनॉमिक साइंस में मिल चुका है। 2022 में 90 की एज में इनका देहांत हो गया है, ठीक है। रामकृष्ण मिशन चीफ स्वामी स्वामी समारानंदा जी महाराज इनकी मृत्यु हो गई है। देखो ये सिक्सटीन्थ प्रेसिडेंट थे रामकृष्ण मिशन की, और रामकृष्ण मिशन को किसने स्थापना की थी, किसने फाउंड किया था? स्वामी विवेकानंद जी ने। तो इन महाराज की अभी मृत्यु हो गई है 94 की एज में। अब बुक्स की बातें करते हैं। देखो ये बुक्स है जिसका नाम है फूल बहादुर। ये फूल बहादुर का अब इंग्लिश ट्रांसलेशन आया है। पहले मगधी में ये 1928 में लिखी गई थी, ठीक है। 1928 में मगधी में इनको किसने लिखा था? जयनंत पत्ती ने इनको लिखा था, जयनाथ पाती ने इन, पति ने इनको लिखा था। और अब जो है इनका इंग्लिश ट्रांसलेशन अभय के ने किया है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, उन्होंने इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है वो लॉन्च किया है। फूल बहादुर जो नॉवेल है मगही भाषा में, जो मगही भाषा है वो एक इंडो आर्यन लैंग्वेज है, ठीक है। और ये कैथी स्क्रिप्ट, कैथी लिपि को रिप्रेजेंट करता है जो बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल में काफी बोली जाती है। ये बुक्स की बातें थी, अभी अवार्ड्स की बातें करते हैं। देखो जो मिशेल ताला ग्रांट हैं उनको अवार्ड मिला है 2024 का Abel prize. Abel prize mathematics की दुनिया में मिलता है, जो मैथमेटिक्स के अंदर मैथमेटिकल फिजिक्स या स्टैटिस्टिक्स के अंदर अच्छा काम करते हैं, इसको मैथ्स का नोबेल प्राइज कहा जाता है, ठीक है। और इनको ये 2024 का अवार्ड मिला है क्योंकि इन्होंने, इन्होंने कौन सी फील्ड के अंदर प्रोबेबिलिटी थ्योरी और फंक्शनल एनालिसिस में बहुत अच्छा काम किया है। प्रोबेबिलिटी थ्योरी और फंक्शनल एनालिसिस में बहुत अच्छा काम किया है। 2024 का अवार्ड इनको जाता है, जो Norwegian Academy of Science and Letters decide करता है कि ये किसको जाएगा। ठीक है, उसके बाद ये मैथमेटिक्स के फील्ड में मिलता है, ये हमने देखा। और ये Abel prize Niels Henrik Abel के नाम पे, जो नॉर्वे के ग्रेटेस्ट मैथमेटिशियन थे, उनके नाम पे इस अवार्ड को रखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट है ग्लोबल इनइक्वालिटी रिसर्च अवार्ड 2024। ये एक रिपोर्ट आई है। इसके अंदर क्या है कि जो भी ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर कुछ रिसर्च ऐसी करता है जिससे कुछ बड़ा बदलाव आता है, तो उनको ये अवार्ड मिलता है। तो ग्लोबल इनइक्वालिटी रिसर्च अवार्ड में बीना अग्रवाल, ठीक है, और जेम्स के बॉयस, इनको बीना अग्रवाल जो है वो University of Manchester Global Development Institute से जुड़ी हुई हैं और ये University of Massachusetts, uh, Political Economy Research Institute से जुड़े हुए हैं। तो वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट आई है जिसमें ये विनर्स हैं। ठीक है, यहाँ पे ये सारी बात बताई हुई है कि हर दो साल के बाद रिकॉग्नाइज किया जाता है कि रिसर्च की दुनिया में, इनोवेशंस की दुनिया में कौन ये काम कर रहा है, तो इन दोनों को अभी रिकॉग्नाइज किया गया है। नेक्स्ट है मडाम तुसाद दुबई में मोम की प्रतिमा, यानी कि जो वैक्स का स्टैचू है, पाने वाले पहले दक्षिण भारतीय अभिनेता अल्लू अर्जुन बन गए हैं। मूवी तो देखी होगी ना, है ना, पुष्पराज झुकेगा नहीं, तो वही अल्लू अर्जुन जो है वो पहले साउथ इंडियन एक्टर बन गए हैं जिनका वैक्स स्टैचू जो है दुबई में बनाया गया है। इस बात को याद रखेंगे, वन लाइनर news है। Indian British writers book on AI short listed for women prize. देखो ये क्या कहते हैं कि एआई के ऊपर बुक लिखी गई है और उनको शॉर्ट लिस्ट कर दिया गया है विमेन प्राइज के नाम पे। ठीक है, बुक का नाम है codependent living in the shadow of shadow of AI, artificial intelligence की दुनिया है, तो इस बुक को सेलेक्ट किया गया है। और women prize for non fiction इस, इस चीज के लिए ये बुक जो है वो शॉर्ट लिस्टेड हुई है। और Indian British journalist and commentator Madhumita Murgia, इनको ये अवार्ड जो है इनके लिए ये जानी जा रही है। अब नेशनल news पे चलते हैं। इलेक्शन कमीशन ने सक्षम ऐप लॉन्च किया है। सक्षम ऐप मतलब आप लोगों को एबल बना रहे हैं, आप लोगों को सक्षम बना रहे हैं। किन लोगों को जो, किन लोगों को जो, अ, जो, अ, बड़ी उम्र के हो चुके हैं, जो वरिष्ठ व्यक्ति हो चुके हैं, अगर उनको पोलिंग स्टेशंस पे, अगर उनको पोलिंग स्टेशंस पे किसी चीज की प्रॉब्लम हो रही है वोट डालने में, तो एक ऐप बना दी है, उस ऐप के माध्यम से उनको हर तरीके का एम्पेयरमेंट मिलेगा, हर तरीके की प्रॉब्लम्स उनकी सॉल्व की जाएगी और, और घर बैठे भी वो लोग वोट दे सकेंगे। ठीक है, तो ये चीज जो है ये सक्षम ऐप से आ चुकी है कि voting for person with disability and having facilities at polling station, एक तो उनकी इजियर वोटिंग कर दी है, दूसरा और जो व्यक्ति 85 इयर्स ऑफ एज से ज्यादा के हैं या 40 परसेंट से ज्यादा उनकी डिसेबिलिटी है तो वो घर से भी वोट कर सकते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का ये ऐप है, ठीक है, कौन सा? सक्षम ऐप है। हमने देखा ये इलेक्शन कमीशन ने सक्षम ऐप लॉन्च किया है, ठीक है, और ये वरिष्ठ व्यक्तियों के लिए घर से ही वोट डालने की सुविधा है कि आप इस ऐप का यूज करके घर से अपना वोट डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो है सी विजिल ऐप, ये भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की है। Election commission of India, vigil, vigil मतलब विजिलेंस, विजिलेंस से शब्द आया है सी विजिल ऐप। ये इलेक्शन प्रोसेस पे नजरें रखने के लिए इलेक्शन कमीशन ने इस ऐप को लॉन्च किया है, ठीक है, इसको भी याद रखोगे, सक्षम को भी याद रखोगे। उसके बाद नेक्स्ट news, अमूल दूध पीता है इंडिया, बहुत ऐड देखते हो। इस अमूल ने अपना इंटरनेशनल बिजनेस स्टार्ट कर दिया है और पहली ब्रांच जो लगाई है वो यूनाइटेड स्टेट्स में लगाई है, ठीक है। अमूल जो गुजरात से बिलोंग करता है, Gujarat cooperative milk marketing federation जो है वो अमूल फ्रेश मिल्क पूरी भारत के अंदर बांट रही है, जिसके फोर वेरिएंट्स यूएस मार्केट में अब बेचे जाएंगे फ्रेश मिल्क, ठीक है। और ये 108 साल पुराना कोऑपरेटिव है, 108 साल पुराने कोऑपरेटिव के साथ ये टाई अप कर रहा है, ठीक है। तो इस चीज को याद रखना, New York, New Jersey, Chicago, Washington, Dallas, Texas, इन सभी के अंदर अब अमूल फ्रेश मिल्क जो है वो अवेलेबल हो जाएगा। उसके बाद स्टेट news पे चलते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी बोर्ड को मदरसा एजुकेशन एक्ट को स्ट्राइक डाउन करने को कह दिया है। देखो मदरसा जो है ना वो रिलीजियस एजुकेशन को प्रमोट करता हुआ दिखता है और इंडिया एक सेक्युलर नेशन है, आपको पता है, हम धर्मनिरपेक्ष हैं, पंथ निरपेक्ष हैं, तो हम किसी भी तरीके की सेक्युलर एजुकेशन को प्रमोट नहीं कर सकते। लखनऊ बेंच जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट की, वो UP board of Madrasa education act 2004 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर रहा है कि ये असंवैधानिक है, क्योंकि ये सेक्युलरिज्म के प्रिंसिपल को जो हमारा बेसिक डॉक्ट्राइन के अंदर आता है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आता है, उसको वायलेट कर रहा है। यहाँ पे article 14, 15, 21, 21 A, article section 22 of university UGC, university grant commission, ये सब वायलेट हो रहे हैं, तो जिसके चलते इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित जो है वो कर दिया है, ठीक है। किसी पर्टिकुलर रिलीजन की पढ़ाई आप कहीं पे नहीं दे सकते। ये जो प्ली है वो फाइल की थी अंशुमन सिंह राठौड़ ने, जो एक एडवोकेट हैं, और इसको लेके इशू भी रेज किए हैं माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट ने कि आप ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया है कि आप मदरसा को बंद करके चाहे नए स्कूल खोल दो, लेकिन उन बच्चों को स्कूल्स के अंदर भेजा जाए और अच्छी एजुकेशन करवाई जाए। उसके बाद गुजरात स्टेट एजुकेशन मिनिस्टर ने शिक्षा रिफॉर्म जो है वो लॉन्च किया है। गुजरात राज्य के शिक्षा मंत्री ने शिक्षा सुधार में शुरुआत की। इसके अंदर क्या होगा?
शिक्षा reform short term short term courses होंगे कटिंग एज फ़ील्ड के अंदर, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साइबर सिक्योरिटी में। किसके साथ मिलके? माइक्रोसॉफ्ट और फिनिश यूनिवर्सिटी के साथ मिलके गुजरात स्टेट जो है, वो बच्चों को या मैं कहूँ यूथ को ट्रेनिंग दे रहा है एआई की। तो ये पूरी news थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। उसके बाद राजस्थान में दुनिया का पहला ओम शेप का मंदिर, आप यहाँ देख रहे हो ओम शेप का मंदिर, जिसमें बहुत सारी महादेवा जी की मूर्ति है, शिव जी की मूर्ति है और बारह ज्योतिर्लिंग भी इस ओम शेप के अंदर दिखाए गए हैं। ये दुनिया का पहला ओम शेप का जो टेंपल है, पाली डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के अंदर बनाया गया है, ठीक है? पाली डिस्ट्रिक्ट ऑफ़ राजस्थान के अंदर ये है ओम आकार टेंपल, ठीक है? जदान विलेज जो है वहाँ पे इसको बनाया गया है और वैसे इसका फाउंडेशन स्टोन 1995 में रख दिया था। यहाँ पे 1008 आइडल्स आपको दिखेंगे लॉर्ड महादेव के और 12 ज्योतिर्लिंगा। इस पूरी पवित्र बाउंड्री के अंदर 12 ज्योतिर्लिंगा भी महादेवा के आपको यहाँ पे दर्शन करने के लिए मिलेंगे, ठीक है? और ये जो टेंपल कॉम्प्लेक्स है उसका सेंट्रल फीचर है टोम्ब ऑफ़ गुरुदेव माधवानंद जी, ठीक है? सेंट्रल में इनका टोम्ब है माधवानंद जी का। और ये जो है 135 फीट की हाइट पे और 2000 पिलर्स की मदद से ये मंदिर खड़ा है, ठीक है? तो ये ओम आकार मंदिर है जो राजस्थान में बना है, पाली डिस्ट्रिक्ट जड़ान विलेज के अंदर। अब स्पोर्ट्स की news पे चलते हैं। रणजी ट्रॉफी जो 2024 का फाइनल था, मुंबई जीत गया है, विदर्भा को बीट कर दिया है। इसमें हम याद रखेंगे ये फोर्टी सेकेंड रणजी ट्रॉफी था, ठीक है, जिसमें 2023-24 में चैंपियन कौन है? मुंबई। रनर अप कौन रहा? विदर्भा, ठीक है, मुंबई ने विदर्भा को हराया। 22-23 में सौराष्ट्र चैंपियन रहा था, रनर अप बंगाल रहा था। उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस जब फ़र्स्ट एडिशन आया उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में, उस समय बॉम्बे रनर अप रहा था और नॉर्थ नॉर्दर्न इंडिया जो है वो बॉम्बे चैंपियन रहा था, नॉर्दर्न इंडिया रनर अप रहा था, ठीक है। उसके बाद अगली news क्या है? अगली news है जो शरत कमल जी हैं वो पेरिस ओलंपिक्स के अंदर इंडिया की तरफ़ से फ्लैग बियरर रहेंगे। यहाँ आप देख पा रहे हो पेरिस ओलंपिक्स के अंदर इंडिया की तरफ़ से फ्लैग बियरर रहेंगे। और जो मैरी कॉम है उसको चीफ डे मिशन जो है उसके तौर पे घोषित किया है, ठीक है। तो chief de mission Mary Kom रहेंगी जो six time world boxing championship में जीत चुकी हैं, 2012 लंदन ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडलिस्ट रही हैं। और फ्लैग बियरर रहेंगे शरद कमल जो veteran table table tennis player हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स में भी चैंपियन रहे हैं। Deputy chief de mission Shiva Keshavan को घोषित किया है, ठीक है, शिवा केशवन को घोषित किया है। उसके बाद नेक्स्ट news क्या है? ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स के अंदर कार्लोस सेंस जीत गए हैं, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स के अंदर कार्लोस सेंस जीत गए हैं। और ये जो हैं ये फरारी यानी स्पेन के हैं।
पहली दो F one races Max Verstappen जीते हैं, लेकिन कार्लोस सेंस अब की बार जीत गए हैं ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स के अंदर। अगली news है, इंडिया ने एक हिस्ट्री बना दी है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर। 128 प्लेयर्स ने वर्ल्ड कबड्डी डे के अंदर पार्टिसिपेट किया है। 128 प्लेयर्स ने, तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ये बन चुका है अपनी तरफ से। 128 प्लेयर्स ने हिस्सा लिया है ताऊ देवीलाल इंडोर स्टेडियम पंचकुला हरियाणा के अंदर। और वर्ल्ड कबड्डी डे जो है वो 24 मार्च को मनाते हैं, 2019 से इसको मना रहे हैं। हरियाणा के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और अभी वहां के सी एम है नायाब सिंह सैनी जी। ठीक है, अभी चलते हैं। विराट कोहली जो है वो टी ट्वेंटी क्रिकेट में 12,000 स्कोर करने वाले पहले इंडियन क्रिकेटर बन गए हैं और पूरी दुनिया में छठे नंबर पे आ गए हैं। टी ट्वेंटी में 12,000 स्कोर, तो वर्ल्ड के सिक्स प्लेयर में अभी शामिल हो चुके हैं Chris Gayle, Shoaib Malik, Pollard, Hales, ठीक है, और डेविड वार्नर। अब विराट कोहली का नाम भी इसके अंदर है, तो इसको याद रखोगे। ठीक है, 12,000 का रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है। उसके बाद मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में historic day night women Ashes test हो रहा है। आपको पता है इसमें 2020 वन डे टेस्ट मैच, हर तरीके का मैच इसके अंदर ऑर्गेनाइज होता है, डे में भी और नाइट में भी। विमेन के लिए अलग और मेल्स के लिए अलग इसको बनाया है, मतलब अलग ऑर्गेनाइज किए गए हैं गेम्स। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि डे और नाइट, यानी कि दिन में भी और रात में भी ये क्रिकेट खेला जाएगा मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में, जो ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा क्रिकेट ग्राउंड है। ठीक है, तो ये एक हिस्टोरिक news है, काफी इंपॉर्टेंट news है। 2025 से जो शेड्यूल होने वाला है उसके लिए ये मैंने आपको news बताई है। ठीक है, तो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड के अंदर इंग्लिश और ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये पूरा क्रिकेट का गेम होता है और इसके अंदर पिंक बॉल का यूज किया जाता है। चार दिन का मैच रहेगा, 30 जनवरी से 2 फरवरी 2025 का पूरा शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। इस स्टेडियम की कैपेसिटी है एक लाख कैपेसिटी, मतलब इतने लोग वहां पे बैठ सकते हैं। ये फर्स्ट विमेन टेस्ट मैच होगा इस ग्राउंड के अंदर सिंस 1949। 1949 से पहला ऐसा होगा कि जो विमेन टेस्ट मैच भी यहाँ पे खेला जाएगा, डे और नाइट टेस्ट। ठीक है, अगला जो है हिप ड्रॉप टैकल। अब देखो क्या होता है, फुटबॉल खेलते हुए कभी-कभी चोट इस तरीके से लग जाती है हिप बोन पे कि प्लेयर्स को बहुत लंबे समय तक इंजरी झेलनी पड़ती है। तो इसको फाउल कह दिया या इसको जो है कि आप इसको बैन ही कह दिया कि आप ये काम नहीं कर सकते, हिप ड्रॉप टैकल आप नहीं कर सकते। नेशनल फुटबॉल लीग ने ये फ्लोरिडा के अंदर जब एनुअल मीटिंग हो रही थी ऑरलैंडो फ्लोरिडा में, ये घोषित कर दिया नेशनल फुटबॉल लीग ने। इस बात को याद रखोगे प्लेयर्स की सेफ्टी को देखते हुए। कैनियन ऑलराउंडर कॉलिंस जो है वो रिटायर हो रहे हैं क्रिकेट करियर से। तेईस साल का इनका ओल्ड इंटरनेशनल करियर रहा है क्रिकेट की दुनिया में। ठीक है, अब वहां से ये संन्यास ले रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो है सनराइज हैदराबाद जो है हाईएस्ट आईपीएल टोटल रिकॉर्ड बनाए हैं दो दो सौ सतहत्तर, two seventy seven, three outs, two seventy seven. गजब का ये मैच था, आईपीएल चल रहे हैं, आपको पता है। सनराइज हैदराबाद ने इतना स्कोर किया है ट्वेंटी ओवर्स के अंदर और ये पहला ऐसा मतलब रिकॉर्ड तोड़ा गया है, ठीक है। तो याद रखोगे सबसे ज्यादा स्कोर सनराइज हैदराबाद ने बनाए हैं टी ट्वेंटी में, टू सेवेंटी सेवन रन बनाए हैं तीन विकेट के साथ। उसके बाद श्रीजेश और Camilla appointed as co-chairs in FIH Athlete Committee. FIH Athlete Committee यानी International Hockey Federation, International Hockey Federation के को-चेयर्स की तरीके से श्रीजेश और कैमिला को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। ये जो कमेटी होती है ये कंसल्टेटिव बॉडी होती है जो हॉकी, हॉकी के बारे में कंसल्ट करती हैं और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तायब इकरम, ठीक है। तायब इकरम जी इसके प्रेसिडेंट है, को चेयर्स इन दोनों को बनाया है। साइंस एंड टेक की बात करते हैं। Science and tech, International Astronomical Unit Union ने जो ऑल ओवर वर्ल्ड में जितने भी नाम होते हैं, जैसे हम किसी भी चीज का नाम रख देते हैं तो वो मान्य नहीं होता जब तक हमारी international body all over world में उसको मान्यता नहीं देती। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन जो है उसने जहां पे हमारा चंद्रयान थ्री लैंड किया था, जहां पे विक्रम लैंडर पहली बार छुआ था, वहां की जगह को शिव शक्ति नाम दिया था, तो उसको स्टैच्यू शिव शक्ति जो है वो अप्रूव कर दिया गया है, ठीक है। तो अब ये नाम जो है वो हिस्टोरिक हो गया है, ऑल ओवर वर्ल्ड में इसको इसी नाम से जाना जाएगा इस पॉइंट को जहां पे चंद्रयान थ्री का विक्रम लैंडर जो है पहली बार लैंड किया था, ठीक है। ये अप्रूवल जो है नाइनटीन्थ March 2024 को दिया गया है। इसमें शिव मैस्कुलिन को दिखा रहा है यानी कि मेल की शक्ति को, और शक्ति जो है वो फेमिनिन यानी कि महिला की शक्ति को रिप्रेजेंट कर रही है। आपको पता है लैंडर कौन था? विक्रम, और रोवर कौन था? प्रज्ञान, ठीक है। और 26 अगस्त 2023 को पीएम मोदी जी ने चंद्रयान थ्री जब टच किया था इसको शिव शक्ति पॉइंट के नाम से कहा था, और 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। अगली news फिर से शक्ति शिवा से जुड़ी हुई है। साइंटिस्ट ने Milky Ways ancient building blocks, दो अलग तरीके की गैलेक्सीज के स्टार्स जो हैं, एक को नाम दिया शिवा, एक को नाम दिया शक्ति। जब वो दोनों मर्ज हो रहे हैं तो हमारी जो गैलेक्सी है वो और तेजी से ग्रो करी है, ठीक है। तो शिवा और शक्ति और तेजी से ग्रो करी है। ये दो स्टार्स का पुंज मिला है गैलेक्सी के अंदर, इसको याद रखोगे मिल्की वे गैलेक्सी में। तो मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट जो है उसने इसको खोजा है। दो एंशिएंट स्ट्रीम्स ऑफ स्टार जो है, एक का नाम रख दिया शक्ति, एक का नाम रख दिया शिवा, दोनों आपस में मिले और जो हमारी गैलेक्सी है वो और तेजी से ग्रो करने लगी, ठीक है। बारह और तेरह मिलियन साल पुरानी ये गैलेक्सीज हैं और इसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी की गई या स्पेस टेक्नोलॉजी के से देखा गया है, ठीक है। इस स्पेस टेलीस्कोप से, जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का टेलीस्कोप है उससे इसको देखा गया है। 2013 में इस टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया था। नाम क्या रखा है? शिव और शक्ति, ठीक है। They are called metal poors because they possess lesser amount of heavier element. उसमें इन गैलेक्सीज के अंदर, इन स्टार स्ट्रीम्स के अंदर मेटल कम है, आयरन, कार्बन, ऑक्सीजन या अदर मेटल्स कम है, इसलिए इनको मेटल पुअर घोषित किया है। अगला है पोम थ्री मिशन जो है वो कंक्लूड हो चुका है। देखो होता क्या है, जब कभी भी हम अपना कोई सैटेलाइट वगैरह लॉन्च करते हैं तो जब सैटेलाइट लॉन्च हो जाता है, जब वो स्पेस में चला जाता है, तो जो उसका कैरियर होता है, जो उस सैटेलाइट को लेके जा रहा है ऑर्बिट के अंदर, ठीक है, तो वो ना स्पेस के अंदर घूमता रहता है कूड़े कचरे की तरह, जिसको डेब्री कहते हैं, ठीक है। अब इंडिया ने पहली बार इस तरीके का मिशन किया कि अब जो लॉन्चर व्हीकल है, जिसने लॉन्च किया है, जो लॉन्च व्हीकल है, हमारी कोशिश ये है हम लॉन्च व्हीकल को भी वापस बुला लें अपने एटमॉस्फेयर के अंदर। तो पॉम थ्री जो है वो इसी चीज के लिए था कि जिससे हमने अपना सैटेलाइट लॉन्च किया है उस लॉन्च व्हीकल को हम वापस बुला लेंगे। पोम थ्री मिशन ये नाम रखा है ताकि ऑर्बिट में कोई डेब्री ना रहे, ठीक है। तो पोम थ्री मिशन जो है वो कंक्लूड हो गया है, कोई भी डेब्री अब ऑर्बिट में नहीं रहेगा। ये पार्ट किसका है? एक हमने एक्सपोसैट मिशन भेजा था, स्पेस को और ज्यादा बारीकी से जानने के लिए एक्सपोसैट मिशन भेजा था, जो पार्ट है P S L V C fifty eight का। पोम थ्री का पूरा नाम समझो, P S L V orbital experimental module three. और एक्सपोसैट मिशन के साथ इसको भी भेजा था, इसको भी कंक्लूड करना था और एक जनवरी 2024 को ये कंक्लूड हुआ। और हमारा जो एक्सरे पोलैरीमीटर सैटेलाइट था उसके साथ साथ पोम थ्री, यानी कि जिससे हमने सैटेलाइट को लॉन्च किया था उसका डेब्री नहीं रहा वहां पे और वो वापस अपने एटमॉस्फेयर में आ गया। ये पूरी news थी। उसके बाद भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने ये कहा है कि जो ट्यूबरकुलोसिस वैक्सीन है जिसका नाम है एमटीबी वैक, वो क्लिनिकल ट्रायल उसका स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। इंडिया में अडल्ट्स के टीबी को रोकने के लिए उस वैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल जो है वो शुरू हो चुका है, ठीक है। बायोफैब्री और भारत बायोटेक मिलके इस पूरे क्लिनिकल ट्रायल को आगे बढ़ा रहे हैं। उसके बाद swine fever vaccine, IIT Guwahati जो है इंडिया का पहला स्वाइन फीवर वैक्सीन को डेवलप कर रहा है। अब आईआईटी गुवाहाटी ने उसको डेवलप कर दिया, लेकिन कमर्शियली उसको बनाने का अधिकार किसको दिया है? कमर्शियली उसको बनाने का अधिकार एक कंपनी को दिया है जिसका नाम है बायोमेड प्राइवेट। क्योंकि आईआईटी गुवाहाटी ने तो एक एक्सपेरिमेंट कर दिया है, ठीक है, कि उस वैक्सीन को हमने बना दिया है स्वाइन फीवर के लिए, लेकिन अब कमर्शियली तौर पे ये कंपनी उसको डेवलप करेगी, कमर्शियली ये उनको प्रोड्यूस करेंगी, ठीक है। तो इसको याद रखना, स्वाइन जो फीवर होता है वो पिग्स से आता है और नॉर्थ इंडिया के अंदर काफी देखा जाता है, पंजाब, हरियाणा, बिहार, गुजरात, केरला में भी काफी जगह स्वाइन फीवर देखा गया है, ठीक है। उसके बाद swine fever does not affect humans, humans को अफेक्ट नहीं करता, पिग्स में और जो वाइल्ड सुअर, जंगली सुअर होते हैं उनके अंदर ये ज्यादा देखा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है डिफेंस की news. जो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है समुद्र पहरेदार, वो हमने आसियान की कुछ कंट्रीज के अंदर अपना कोस्ट गार्ड जो है वो घुमाया है। ये मनीला बे के अंदर पहुंच चुका है। इंडियन कोस्ट गार्ड शिप समुद्र पहरेदार जो है वो मनीला बे में पहुंच चुका है, ठीक है।
आसियान कंट्रीज के अंदर इसको डिप्लॉय किया जा रहा है। 12 अप्रैल तक ये फिलीपींस, वियतनाम, ब्रुनई इन सब जगह पहुंच जाएगा, ठीक है। आसियान के बारे में बात करते हैं, आसियान के 10 मेंबर्स हैं, ईस्ट एशियन नेशंस हैं। एट्थ ऑफ अगस्त 1967 बैंकॉक थाईलैंड के अंदर इसका फॉर्मेशन हुआ है। हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में। 10 मेंबर्स कौन है आप देख रहे हो, ठीक है। और लेटेस्ट मेंबर जिसने ज्वाइन किया that is Cambodia. और इंडिया एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है आसियान का, ठीक है, फुल टाइम मेंबर नहीं है, स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। तेजस एम के वन ए, इसने अपनी पहली मेडन फ्लाइट जो है वो कंप्लीट कर ली है। तेजस एम के जो है ये एक फाइटर जेट है आप कह सकते हो, और इंडिजिनस है, ठीक है, मतलब भारत ने ही इसको बनाया है। इंडिजिनस का मतलब भारत ने ही इसको बनाया है। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है Tejas mark one A fighter jet. Bengaluru के अंदर इसने अपनी पहली फ्लाइट जो है वो कंप्लीट की है। ये एक सुपीरियर वेरिएंट है, एक अच्छा वेरिएंट है तेजस का। और इलेक्ट्रो, एडवांस इलेक्ट्रॉनिक रेडार है इसके अंदर, कम्युनिकेशन सिस्टम बहुत एडवांस है, कॉम्बैट लड़ने की कैपेसि-, कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है, मेंटेनेंस फीचर इसके बहुत अच्छे हैं, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे आप याद रखेंगे जो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड है, ये Indian public sector, Indian public sector aerospace and defence company, headquarter इसका कहाँ है? बेंगलोर में है। ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर 1940 को H A L Hindustan Aeronautics Limited की स्थापना रखी गई है और ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट एरोस्पेस मैन्युफैक्चरर है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा एरोस्पेस की और डिफेंस की मैन्युफैक्चरिंग यहीं पे होती है। सीबी अनंत कृष्णा जो है वो इसके डायरेक्टर हैं और एडिशनल चार्ज भी उन्हीं के पास है, ठीक है। नेक्स्ट news क्या है? इंडिया, मोजाम्बिक, तंजानिया, इन तीनों की ट्राइलेटरल एक्सरसाइज मोजाम्बिक के अंदर हो रही है, ठीक है। इन तीनों की ट्राइलेटरल एक्सरसाइज कहाँ कहाँ? India, Mozambique, Tanzania, Indian navy की एक्सरसाइज है, ठीक है। इसको याद रखोगे। मैरीटाइम एक्सरसाइज है तीनों की, 21 से 28 March 2024 तक ये रहेगी। 24 मार्च को जो है ये शुरू सी, इसका सी फेज जो है वो कम, कमेंस हो चुका है, ठीक है। इसका फर्स्ट एडिशन 2022 में आया था। इसके बाद आफ्सपा, आफ्सपा कुछ और एरियाज के अंदर बढ़ा दिया है, 4 डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने डिसीजन लिया फर्स्ट ऑफ अप्रैल से असम के 4 और डिस्ट्रिक्ट के अंदर आफ्सपा जो है armed force special power act, इसको लागू कर दिया जाएगा। ये है तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, ठीक है, ये, अ, चराईदेव और शिवसागर डिस्ट्रिक्ट। इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर आफ्सपा को और ज्यादा प्रमोट कर दिया, मतलब एक्सपेंड कर दिया है। रीजन है क्योंकि इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव है और बहुत सारी घुसपैठिए का डर जो है यहाँ पे बना रहता है, तो लोगों को बचाने के लिए या किसी तरीके की मिस हैपनिंग ना हो जाए, इसके लिए armed force special power act जो 1948 में आया था, इनिशियली सिर्फ असम और मानी-, मणिपुर के लिए आया था, धीरे धीरे ये बहुत सारी जगह पे एक्सपेंड हो गया है। The law first came into effect सबसे पहले 1950।
में ये नागा अपराइजिंग से डील करने के लिए बनाया गया था। अभी ये असम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश के कुछ पार्ट्स के अंदर है, पूरे पूरे स्टेट में नहीं है, कुछ पार्ट्स में है। अब इंडिसेस की बात करते हैं, ठीक है। मुंबई जो है बीजिंग को सरपास करते हुए, बीजिंग को पीछे हराता हुआ सबसे ज्यादा बिलियनियर वाला स्टेट जो है वो बन गया है। पहले बीजिंग था लेकिन अभी मुंबई है। हुरून लिस्ट आई, मुंबई एशिया का सबसे ज्यादा बिलियनियर्स वाला देश या मैं कहूंगी शहर या प्लेस बन गया है। ये 2024 की ग्लोबल रिच लिस्ट आई थी, ठीक है, और एशिया के अंदर मुंबई सबसे पहले नंबर पे आ गया है। Globally Mumbai now rank third, पूरे वर्ल्ड में हम तीसरे नंबर पे हैं, लेकिन एशिया के अंदर मुंबई जो है वो फर्स्ट नंबर पे है। उसके बाद ब्रांड फाइनेंस इंश्योरेंस 100 2024 की रिपोर्ट आई और उसने ये कहा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इंश्योरेंस ब्रांड का अवार्ड जाता है LIC यानी लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन को। लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन 1958 में बनता है, ठीक है, और इसकी जो ब्रांड वैल्यू है वो 9.8 डॉलर की है। ट्रिपल ए इसके बॉन्ड्स की रेटिंग है, यानी कि रेटिंग बहुत अच्छी है, इंटरेस्ट कम देंगे लेकिन सेफ है आपका पैसा। चाइनीज इंश्योरेंस ब्रांड जो है वो डोमिनेंस में अभी भी है, ठीक है। पिंग एन उनकी एक कंपनी है इंश्योरेंस बॉन्ड्स की, मोस्ट वैल्यूएबल वो चाइना की तरफ से रहे हैं। उसके बाद इंटरनेशनल news पे आते हैं, वन लाइनर ही है ये, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है। देखो सेनेगल के जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट हैं वो बासिरो डोमे फे जो हैं वो नेक्स्ट प्रेसिडेंट रहेंगे। उनकी इमेज आप यहाँ देख सकते हो, उनकी पिक देख सकते हो। पोर्टुगल के नए प्राइम मिनिस्टर लुइस मॉन्टेनिग्रो ये पोर्टुगल के नए प्रेसिडेंट, नए प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, ठीक है। उसके बाद साइमन हैरिस आयरलैंड के यंगेस्ट, अब तक के सबसे यंगेस्ट एवर प्राइम मिनिस्टर जो है साइमन हैरिस आयरलैंड के बनेंगे। उसके बाद ये यूएस के अंदर एक ब्रिज है, बाल्टीमोर ब्रिज जो है वो कोलैप्स हो गया है, ठीक है, और इसको फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज के नाम से जाना जाता है। ये की ब्रिज है जिसमें फोर लेन्स ऑफ ट्रैफिक जो है वो जुड़ता है। टोटल लेंथ इसकी 2.6 किलोमीटर है। क्लियरेंस जो है वो छप्पन मीटर यानी एक सौ चौरासी फीट की हाइट का क्लियरेंस है और ये 1977 में बना था। तो ये ब्रिज जो है वो टूट गया है जिससे काफी नुकसान हुआ। बहुत सारे व्हीकल जो इस पे थे वो भी नदी में डूब गए हैं। कौन सी नदी इसके नीचे है? पेटापैस्को, ठीक है, पेटा, पेटापैस्को रिवर जो है उसके ऊपर ये ब्रिज था जो अब टूट गया है। और किसके नाम पे था ये? 1977 में इसको फ्रांसिस स्कॉट की के नाम पे बनाया गया था, ठीक है, जिन्होंने यूएस का नेशनल एंथम लिखा था। उसके बाद, उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है रियूमी। रियूमी जो है सऊदी अरेबिया की तरफ से पहली मिस यूनिवर्स की कैंडिडेट रही है। पहली मिस यूनिवर्स की कैंडिडेट सऊदी अरेबिया की तरफ से रियूमी रही है 2024 के कंपटीशन में। इस बात को याद रखोगे जो मैक्सिको में हुआ था सेवेंटी थर्ड मिस यूनिवर्स, ठीक है, 2024 का, और निकारागुआ की 2023 की मिस यूनिवर्स विनर रही थी। फिर उसके बाद Adani green energy gallery at London science museum, क्या कहता है ये? लंदन में विज्ञान संग्रहालय ने अदानी ग्रीन एनर्जी गैलरी खोली, यानी कि अडानी ग्रुप साइंस म्यूजियम जो लंदन में है, यूके में है, उन्होंने energy revolution Adani green energy gallery के नाम से खोल दी है। एनर्जी रिवोल्यूशन, इसमें क्या है, जितने भी यूथ हैं, जितने भी साइंटिस्ट हैं, जितने भी यंग माइंड्स हैं, उनको ये कहा जा रहा है कि एनर्जी की दुनिया में आप इनोवेशन लाएं जिससे जो है सेफ एनर्जी और सस्टेनेबल एनर्जी जो है वो बरकरार रहेगी। अब बारी है रिवीजन क्वेश्चंस की। टोटल इसमें लगभग 25 टू 30 क्वेश्चंस हैं, क्योंकि अब की बार वीकली news भी कम थी तो रिवीजन क्वेश्चंस भी कम थे। और इसके अंदर जो है स्टूडेंट्स अभी 5 से 6 क्वेश्चंस मैं बताऊंगी, देन 20 क्वेश्चंस मैं आप लोगों पे छोड़ूंगी जो आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं। ये कह रहा है विच इंस्टीट्यूशन, कौन से इंस्टीट्यूशन ने successfully swine fever vaccine technology Biomed private को दिया है? तो आईआईटी गुवाहाटी ने इसको बनाया था और फिर बायोमेड प्राइवेट को ट्रांसफर कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्या कहता है, कहता है यूपीएससी के डायरेक्टर के रूप में किसको अभी अपॉइंट किया है? हंसा मिश्रा जी को। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट news क्या है, which state education minister recently launch Shiksha reform. Shiksha reform किसने लॉन्च किया है? गुजरात के सीएम ने। ठीक है, गुजरात के सीएम ने। जो फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज था जो कोलैप्स हो गया वो कहाँ पे था? यूएस के अंदर। ठीक है, और, और वो किस नाम से, वो सिचुएटेड इन बाल्टीमोर। ठीक है, बाल्टीमोर मैरीलैंड के अंदर वो सिचुएटेड था। उसके बाद where will the day night test match, day night test match आपको पता है हिस्टोरिक रहा, विमेंस के लिए भी टेस्ट मैच ये होगा और ये मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड के अंदर होगा जो ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा क्रिकेट ग्राउंड है। ठीक है, अब यहां से सारे क्वेश्चंस आपको बताने हैं, मैं यहां से क्वेश्चन मार्क कर रही हूं, ये सब आपको बताने हैं। Who won the Australian Grand Prix in formula, आपको पता है वर्स्टैपन को हरा के अब की बार कौन जीता है, ये आपको बताना है। उसके बाद who has been appointed as the new chairman of Surat Diamond Bourse, Surat Diamond Bourse जिसने मुंबई को भी पीछे छोड़ दिया, उसके चेयरमैन कौन है, याद करो। ठीक है, जो वो जो एक बहुत बड़े डायमंड व्यापारी भी हैं। What was the theme of World TB Day in 2024? 2024 में वर्ल्ड टीबी डे क्या था, हम क्या समाप्त कर सकते हैं? Which institution ministry launch the Saksham app, किसने सक्षम ऐप लॉन्च की, किसने सी विजिल ऐप लॉन्च की। ठीक है, उसके बाद youngest ever prime minister Ireland के कौन रहे हैं, ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। Who will be the India's flag bearer, Paris Olympics में फ्लैग बियरर कौन रहेंगे? मैरी कॉम, शिवकेशन, शिवकेशवन, सारत कमल या इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, तीनों किसी ना किसी काम को लेके हैं वहां पे, तो आप आपको पहचाना फ्लैग बियरर कौन है। What position has Abhay Thakur, Abhay Thakur appoint किए गए हैं किस पोजीशन पे, किस देश के एम्बेसडर हमने बनाए हैं। ठीक है, भारत की तरफ से किस देश में जाएंगे एम्बेसडिंग करने। How many players participated in the event that set the Guinness World Record for the highest number of kabaddi player? Guinness World Record में हम आ गए, पंचकुला हरियाणा ताऊ देवीलाल इंडोर स्टेडियम के अंदर ये हुआ। ठीक है, कितने प्लेयर्स की वजह से गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बना है। फिर उसके बाद है What makes M T B vac unique among tuberculosis vaccine? इसमें यूनिक क्या है? ठीक है, इसमें यूनिक क्या है, ये शायद उस news में हम डिस्कस करना भूल गए, मैं आपको बता दूं ये ह्यूमन सोर्स से डिराइव होने वाली पहली वैक्सीन है। ठीक है, ह्यूमन सोर्स से डिराइव होने वाली पहली वैक्सीन है। नेक्स्ट है according to Hurun list, Asia में सबसे ज्यादा बिलेनियर्स कहाँ पे हैं, ये आपको बताना है। ठीक है, हमने बीजिंग को सरपास कर दिया। Who recently became the first Indian cricket to cricketer to score 12,000 runs in T twenty format? T twenty format में 12,000 रन बनाने का खिताब किसके पास जाता है? Which insurance companies term as the strongest insurance brand by Brand Finance Insurance? LIC हमने पढ़ा था, सबसे बेस्ट ब्रांड जो है वो इसको घोषित किया है। Which country is set to make its debut appearance in the Miss Universe? अब पहली बार, पहली बार मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए किस देश की रियूमी जी है? ठीक है, उसके बाद डेनियल कहनमैन, जिनको नोबेल प्राइज भी इकोनॉमिक साइंस में मिला है, उनको किस साल नोबेल प्राइज मिला था? अभी उनका निधन हुआ था तो नोबेल प्राइज किस साल मिला था? Who has been appointed as the Director General of the National Disaster Response Force? NDRF के डायरेक्टर जनरल किसको बनाया है? चार ऑप्शन में से बताना है आपको। फिर उसके बाद है what recent decision did the Allahabad High Court make regarding the UP Board of Madrasa Education Act? क्या कहा? अनकॉन्स्टिट्यूशनल, डिक्लेयर्ड इट अनकॉन्स्टिट्यूशनल, कि ये जो मदरसा एक्ट है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि ये सेक्युलरिज्म के अगेंस्ट है। Who translated the first Magahi novel Phool Bahadur? Phool Bahadur लिखी थी जयनाथ पाती जी ने, ये ट्रांसलेट किसने की थी वो आपको बताना है। ठीक है, बुक सेक्शन में हमने किया था। उसके बाद which Indian coast guard ship जो है वो मनीला बे फिलीपीन में पहुंचा है, आसियन कंट्री के अंदर, क्या नाम है उसका? समुद्र पहरेदार था शायद, है ना। तो नेक्स्ट जो है which city globally has the most billionaire, कौन सी सिटी, ये रिपीट हो गया है, सबसे ज्यादा बिलियनियर कौन से सिटी में है? और ये तो है ही question of the day, National Investigation Agency के डायरेक्टर जनरल के तौर पे किसे अभी अपॉइंट किया है। ठीक है, देखो ये मैंने आप पे क्यों छोड़े हैं, क्योंकि एक बार मैम आपको करा चुकी हैं, फिर मैंने आपको news बता दी है, तो आई होप आप आंसर्स कर देंगे। ठीक है, और नेक्स्ट क्लास में जब हम आएंगे तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको दे दूंगी और फिर हम आगे वीकली जो है वो डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा session. Thank you so much. इन सब क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करने हैं। Thank you so much.